हथेली में पानी लेके अपनी चौच के अंदर एक बून पानी लेके कौन उस आग को बुझाने के लिए आता है वो सच्चा रापुशने बगा है और जो उस आग के अंदर घी देर डालता है जो उसके उपर चिप्टा लेके अपनी रोटी से रहा है उससे बड़ा देश द्रोही और करदार होई अपने यहां पे हरियाना में कुछ महीने पहले तंगा पसाद हुआ था आपको ध्यान हो पूरा हरियाना जल रहा था रौतक गुझा चør राक्षन के नाम पर और को घंसे दंह पसाद कहीं पे जाट और सेनी Кा दंगा आख कहीं पेजां और राग कूदाहता हुन्धा कई एक समुदाय दूसरे समुदाय सब हिंदों के दंगे थी कॉन चला रहा था हो हर्याना के मुख्य मंत्री दुपका हुआ बैठा था बोल नहीं रहा था इस देश के प्रधान मंत्री ने उन बारा दिन तक संगेश रहे हर्याना में बुरहा था प्रधान मंत्री ने एक शब्द नहीं बोला है आज तक एक शब्द नहीं बोला है उसके उपर लोग मर रहे ह मर रहें, लड़ रहें, काट रहें, शहर के शहर जल रहें, लोग एक दुसरे के खिलाफ बंदू के ले लेके लड़ रहें, पुलिस भाग रही है, फौज आने नहीं दे रहे हैं, कहां गया देश प्रीमा, राष्ट पे इंकी परिक्षा ये है, सच्छा राष्ट बादी वो है, प्रधान मंत्री हो, मुख्य मंत्री हो, नेता हो, उसकी परिक्षा ये है, जो वहाँ जाके पीछ में खड़ा होके कहें, कहें कि ना भाई, हम एक देश के अंदे को ऐसा है, सवराज अवियान के हम साथ ही सब मिलके, हरियाना के दंगे के बाद एक एक गाउं में गए ज अब का भाई, आपके घर में इस बच्चा मरा है, मेरे देश का बच्चा है, मेरा भाई है, मेरा भाई है, मेरा भाई मरा है, दुख रवेक्ट करने के लिए आया है, अंदोनन से मैं सहमत हो सकता हूं, असहमत हो सकता हूं, आपकी बात मुझे राजगतिक रूप से अच्छ नहीं हो गाए, जाना लिधा के बात करनेगी जाता, इस अन्टोर्मईन के पास भिले पास गये, जो आंडुनर्टन कारी हो के गोलही जाता हृँ, यह कोई नही जाता है नुन्हों के लिख दरसिते हो कि जाता है, इस हिए जाता है उस महले में जाते दें बाकी आदे नेता आते थे पड़ोस के गाओं में जाते थे दोनों के पास कोई नहीत है राश्वार्ट की सची परिक्षा यह है कि आप दोनों का दुख्द जाना दोनों के घ्घाओं के मुनिकाऊनी और आपको बताऊं ये बड़ी-बड़ी राषभाती वाद घरमे बाला एक आदमी वहाँ नहीं पहुंचा, एक बिक्तीवहाँ नहीं पहुंचा उनNते दुख सुभ जाने को, दोनों के दिल को जूडने के दिल दोनों को एक कुसरे के नदेरा दीक हैं और यही काम हमागी करेंगे जैसे मैंने करा आपको दो अक्तुबर से हम दिल्ली के अंदर एक दिल्ली से शुरुआत करके एक नई पार्टी बना रहे मगर एक चीज़ हमने बार बार कही है पार्टी का मतलब सिरफ चुनाव लड़ना नहीं है और चुनाव का मतलब किसी भी तरह से जीत लेना नहीं है मर्यादा में काम नहीं है नियम के इसाब से करेंगे इमानदारी से करेंगे अगर कोई दूसरी पार्टी वाले अच्छा काम कर रहे है तो क्या जाता है आपका कहने में कि हावाज अच्छा काम कर रहे है दिन पहले हम क्या कर रहे हैं, अमन के लिए यहां पे एक सम्मेश कर दो, इस देश में राजनीती का दूड़ना हो गया है, इसको इससे तोड़ो, इनको बताओ आप बिहाद से हैं, इनको बताओ आप बिहाद की नहीं हैं, आप दोनों का आपसे लड़ा दो, आज इस देश म तो राज अभियान की तरफ से हमने कई संकल पुठाया और यहां कई बहने बैठी हैं, आपके लिए विशेष रूप से कहना चाब रहा हूँ, पिछले महीना भर दिल्ली के अंदर एक कैम्पेण चलाया, जिसको बाद में दुबारा शुरू करेंगे, वो यह यह इस पिछले की दिल्ली में जो शराब के ठेके खुल रहे हैं चारों तरफ उसके विरुद हम दिल्ली की जड़ता को जोगए हैं, पर हम का क्या जिए पूटी सी बाद कह रहे हैं, हम कह रहे हैं, रिहाशी इलाके में शराब की दुगान अगर खोलनी है, तो वहां के स्थानी है लोगों से पूछिए, और लोगों से भी ज़्यादा, वहां की महिलाओं से पूछिए, अगर वारत कह देती हैं, हाँ ही हमारे मौले में शराब की दुगान खोल तो, बहुत अच्छी बात है, एक नहीं दस खोल दो, लेकिन अगर और वारत कहती है, कि नहीं शराब की दु पॉल जाकाय होगा है। हमने पर दीप आप करने हैं Mexico मेंटरों से उत्रों उधर पे शराब करने का वहां पे सारे लोग पीप आप एक खड़े हुगी। पामने का कि दिल्ली भर में हम इसका पेम्पेन्ट चलाएंगे। दिल्ली भर में इसका अवियान चलाएंगे। कि जहां लोग कहते हैं कि रहाइशी इलाके में हमेश हराग की दुकान नहीं चाहिए वो अपनी बात लिखे जएं, वो अपना विरोध लिखे बेक्त करें और स्वराज अभियान की तरफ से हम उन सब को जोड़ेंगे और दिल्ली में इसके बारे में बड़ा अभियान चलाएंगे और यहां आपनी जहनों से रगुटेट से इसके बोश्क करेंगे कि आप इसके अंदर लीड लीजिए, ऐसा नहीं किसमा भाई इसका विरोध करेंगे लेकिन इस आंदोरन में बहने आगे चलती हैं तो बागी पूरा समाज साथ में ख़बा होता इसकी लीडर्शिप ओर्तों को लेनी होगी आप लोग इसके अंदर लीडर्शिप लीजिए पूरे दिल्ली में इस सब करते हैं आपने पूछा दिल्ली सरकार से क्योंकि कहीं जहें इसे शिकायत आ रही थी दुकान फूर के लिए जो हमें पता रगा सरकीसी पत्रकार से कहाँ पूछो पत्रकार को बताया गया कि दिल्ली में पिछले एक साल में हमने छे नहीं दुकाने खुर ली है हमने काया दस शिकायत तो हमारे पास आ चुकी चैसे कैसे होगा कुछ तो और मामला है और जगें पे पूछना शुरू किया चेक करना शुरू किया फिर पंकज भाई ने विदान सबा की अंतर प्रश्ण पूछा हो विदान सबा में प्रश्ण पूछा उन्होंने इतने शराब के ठेके खुले हैं बता है कि अ उत्र ड़े डिशलाव के उत्र दे आपको सरकार बड़े गुवाँगी उत्र दे थे ख lang ऊसे को एक नहीं होता कोई L6 ल बता लगा की दिल्ली में नशा उप्ते करने का वाइदा कर्शी है आई हुई सरकार ने सिर्फ सबा साल में तीन सो निन्यनवे नए शराफ के ठेके खोड़े हैं तीन सो निन्यनवे मैंने किसी से का या दिन लेना किसने दिन की बात है पता दका तीन सो एकतर वर्किंग देज थी उसके बीच दस अगस तक का अंगरा है दस अगस तक का अंगरा विनान सबा में दिया है तीन सो एकतर वर्किंग देज और तीन सो निन्यनवे नए थेके खोड़े ये सिति दिली में इसमी मैं महिलाओं से विशिष रूप से कह रहा हूँ आपको आगे आना होगा जहां जहां पे दुकाने खुल रही हैं उसके बारे में पेटिशन बनाएंगे लिख लिख के देंगे और सरकार से कहेंगे प्रशासन से कहेंगे जो कोई दिली का इंचार्ज है भाई इस चीज़ को बन कर तो यह सब अभियानम चलाएंगे आपने अभी पौदा मुझ से लगाने के लिए कहां बहुत बढ़िया आपने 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 का पौदा लगाया है बहुत वाश्रती बाला पौदा है और भाईस आपने का कि जब इस पौदे को देखेंगे योगें जी को याद करने के मेरा एक सुझावैजी आप मेरे को याद मतने आप जब इस पौदे को देखो इस पौदे में फल को देखो तो अमन को याद करना यहां उले का पेड़ है आप अमन को याद करना पौदे में कोई जगडा हो